Hello Friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। तो आज हम Navratri Special व्रत के लिए सेब का खीर बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो खीर बनाने के लिए मैं यहाँ पे एप्पल ले ली हूँ और सबसे पहले हम एप्पल को छील लेंगे और हमें डार्क कलर वाले एप्पल को लेना है जिससे कि ये मीठा हो। और एप्पल को छील लेने के बाद हमें इसे कद्दूकस कर लेना है, तो हमें मोटे से कद्दूकस करना है। और कद्दूकस कर लेने के बाद हमें बीज वाले पार्ट को हटा के फेंक देना है और इसी तरीके से सेब कद्दूकस कर लेंगे। सेब कद्दूकस हो जाने के बाद मैं यहाँ पे दूध ली हूँ हाफ़ लीटर और दूध को हमें अच्छे तरीके से चलाते हुए गाढ़ा करना है। और जब तक दूध गाढ़ा होगा तब तक मैं यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और वन टीस्पून घी ऐड कर देंगे। और घी गर्म हो जाने के बाद हम इसमें कद्दूकस किया हुआ सेब ऐड कर देंगे और सेब को भी हमें अच्छे तरीके से भुनना है, तो खुशबू आने तक हमें भून लेना है और बीच-बीच में हमें दूध को भी देखते रहना है। और ये देखिए सेब भून चुका है, तो अब हम इसमें पाँच चम्मच चीनी ऐड कर देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार चीनी ऐड कर दें, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, बादाम और काजू चॉप्ड किया हुआ। और ऐड कर देने के बाद हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और इसके बाद हमें अच्छे तरीके से चलाते हुए भून लेना है पानी सूखने तक। अगर हमारे सेब में पानी रहेगा तो हमारा दूध फट जाएगा, इसीलिए अच्छे तरीके से पानी सूखने तक भून लेंगे। तो ये देखिए हमारा सेब रेडी हो गया है। तो अब हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। और जब तक हमारा एप्पल ठंडा हो रहा है तब तक हमारा दूध भी यहाँ पे गाढ़ा हो गया है, तो अब हम इसका भी फ्लेम ऑफ कर देंगे। और हमारा सेब भी ठंडा हो गया है, तो अब हम थोड़ा-थोड़ा सेब ऐड करते जाएंगे और अच्छे तरीके से मिक्स करते जाएंगे। और सारा सेब मिला लेने के बाद हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए Navratri Special व्रत के लिए सेब का खीर हमारा रेडी हो गया है। बहुत ही आसान तरीके से हमने खीर रेडी कर लिया है। तो अब हम इसको थोड़ा सा ऊपर से गार्निश कर देंगे चॉप्ड बादाम और काजू से और पिस्ता से। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी then please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.